आज की इस वीडियो में बात करेंगे Oppo F27 Pro Plus के बारे में।
बेसिकली आज के इस वीडियो में हम इस फ़ोन के hanging problem के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि इस फ़ोन में hanging problem जो है बहुत ज़्यादा सुनाई दे रहा है। कई सारे लोग हैं जिनको फ़ोन में हैंगिंग इशू आ रहा है। तो अगर आपका फ़ोन भी हैंग कर रहा है, अगर आपका फ़ोन अभी नया है फिर भी हैंग कर रहा है, तो इसका कई सारा मल्टीपल रीज़न हो सकता है। मेरा एक दोस्त है जिसका फ़ोन हैंग कर रहा था, तो उसने मुझे कहा, यार मैंने अभी भी ये फ़ोन ख़रीदा और अभी अभी ये फ़ोन हैंग होना शुरू हो चुका है। तो मैंने उसे कहा कि ये नॉर्मल बात है, थोड़ा बहुत हैंग हो रहा है, तो तू एक काम कर, अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कर ले, तो तेरा फ़ोन ठीक हो जाएगा। उसने अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन किया, लेकिन उसका फ़ोन अभी भी ठीक नहीं हो रहा था। उसके बाद उसने मुझे फिर से फ़ोन करके कहा, यार फ़ोन ठीक नहीं हो रहा है और मैंने तेरे को फ़ोन किया, फ़ोन करने में ही मुझे चार पाँच मिनट जैसा टाइम लग गया, तो क्या इशू आ रहा है थोड़ा देख के बता दे। तो मैंने उसे कहा, अगर स्विच ऑफ करने के बाद भी तेरा फ़ोन ठीक नहीं हो रहा है तो हो सकता है तूने अपने फ़ोन में कई सारे एप्लीकेशंस इंस्टॉल करके रखा होगा, या फिर कई सारे मूवी वगैरह, फ़ोटो वगैरह जो पुराना फ़ोन से तूने लिया है वो सब अपने फ़ोन में डाल के अपने फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज को तूने फुल कर लिया होगा, इस वजह से तेरा इशू आ रहा है। तो उसने कहा, हाँ मैंने शुरुआत में ऐसा करा था, लेकिन अभी फ़िलहाल मेरे फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन नहीं है जो मैंने प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया है, या फिर कोई भी एप्लीकेशन ऐसा भी नहीं है जो मैंने बाहर से इंस्टॉल किया है, और मेरा इंटरनल स्टोरेज भी पूरा का पूरा खाली है, लेकिन मेरा फ़ोन अभी भी जो है ठीक नहीं हो रहा है। तो अभी मैंने उससे कहा, तो फिर इसका तो एक ही रास्ता है, अभी तेरे फ़ोन को तुझे फैक्ट्री रीसेट कर लेना चाहिए, उसके बाद जो भी तेरे फ़ोन में प्रॉब्लम रहेगा वो हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। तो उसने मुझे एक चौंकाने वाला बात बोला कि उसने ऑलरेडी अपने फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट भी कर लिया है। फैक्ट्री रीसेट करने से पहले आप ध्यान दीजिएगा, क्योंकि फैक्ट्री रीसेट करने के बाद आपके फ़ोन में ना फ़ोटो रहेगा, ना गाने रहेंगे, ना मोबाइल नंबर रहेगा, कुछ भी नहीं रहेगा। फ़ोन आपका बिल्कुल नया जैसा ऑन हो जाएगा, जैसा आपने अभी अभी फ़ोन खरीद के लाए हो। उसके बाद आपको फ़ोन को फिर से सेटअप करना पड़ेगा, लैंग्वेज सेट करना पड़ेगा, जीमेल आईडी देना पड़ेगा, नया जैसा फिर से शुरुआत करना पड़ेगा। तो जनरली फैक्ट्री रीसेट करने के बाद फ़ोन ठीक हो जाना चाहिए, लेकिन ये फ़ोन फिर भी ठीक नहीं हो रहा था। तो मैं अभी उससे कहा कि ठीक है, तू मेरे पास आ जा, मैं देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है। जब मैंने देखा उसके फ़ोन में कुछ भी नहीं था, लेकिन फ़ोन बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा था। फिर मुझे पता चल गया कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो मैंने उससे कहा, क्या तूने प्ले स्टोर के अलावा किसी और सोर्सेज से एप्लीकेशंस को इंस्टॉल किया था? तो उसने कहा था हाँ, कई सारे एप्लीकेशंस को इंस्टॉल किया था मैंने, लेकिन अभी वो नहीं है, उनको मैंने डिलीट कर दिया है। तो मुझे पूरा मामला समझ में आ गया। जब उसने प्ले स्टोर के अलावा बाकी एप्लीकेशंस को इंस्टॉल किया होगा तो उसमें कुछ मालवेयर रह गए होंगे जो धीरे-धीरे इसके ऑपरेटिंग सिस्टम में कब्जा कर लिए होंगे और ऑपरेटिंग सिस्टम को ही क्रैक कर दिया होगा। अभी इसके पास एक ही ऑप्शन है, इसको सर्विस सेंटर या फिर किसी मोबाइल रिपेयरिंग शॉप में जाना चाहिए जहाँ पे सॉफ्टवेयर का काम हो जाता है, वहाँ पे जाके इसको ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व किया जा सकता है। तो मैंने उससे कहा तो चला जा, और वो सर्विस सेंटर नहीं गया क्योंकि सर्विस सेंटर में कह रहे थे कि अगर फ़ोन डेड हो जाता है तो उसका कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी वो लोग नहीं लेगा और इसको उसका वारंटी भी वैलिड बता रहा था क्योंकि उसने फ़ोन रूट वगैरह क्या क्या किया था, इसलिए उसको वारंटी भी वैलिड बता रहा था। तो उस बाहर गया एक दुकान में, उससे दो सौ रुपये समथिंग लिया था, उसको फ़ोन को जो है पूरा फ्लश करके दिया और अभी अभी भी मेरा दोस्त जो है अपने फ़ोन को बिंदास इस्तेमाल कर रहा है, कोई भी हैंगिंग इशू उसके फ़ोन में नहीं आ रहा है। तो आपके फ़ोन में भी ऐसा हैंगिंग इशू आ रहा है तो आप ऐसे सॉल्व कर सकते हो। तो है यार आज के लिए बस इतना।